हेलो गाइज, कैसे हैं आप? आशा करता हूँ अच्छे होंगे। सो गाइज, अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखना और जिसने भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया guys, please subscribe my channel for latest share market video. अब मेरे Telegram चैनल से भी जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा। वहाँ पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जो भी आपकी क्वेरी है वो डायरेक्टली मुझसे पूछ सकते हैं। सो गाइज, हम बात करेंगे suven life sciences limited, काफ़ी अच्छी कंपनी है, पेरेंट कंपनी है जेस्टी फैमिली ट्रस्ट, जो कि काफ़ी सारी सब्सिडरीज है गाइज इसकी, जो कि सुवन फार्मास्यूटिकल और भी काफ़ी सारी सब्सिडरीज हैं। और एट प्रेजेंट आपको suven life sixty three rupees के आसपास इसका फ्लक्चुएशन मिल रहा है। काफ़ी अच्छी पोजीशन है। वो अच्छी पोजीशन क्या है जिसकी वजह से आज ये 18% के आसपास ऊपर गया था, जो कि काफ़ी बड़ी न्यूज़ है। वो न्यूज़ क्या है वो भी मैं बताऊंगा। उसके पैरेलली काफ़ी सारी कंपनीज है, yes bank है गाइज, आलोक इंडस्ट्रीज है और भी काफ़ी सारी है जिनके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। इसके मैक्सिमम की बात कर लेते हैं, suven life की बात कर रहे हैं तो suven life को ही पकड़ते हैं गाइज। तो suven life की बात करते हैं तो बावन वीक हाई इसका तीन सौ बाईस रुपये इसका बावन वीक हाई है, वहीं इसका मैक्सिमम है। और एट प्रेजेंट आपको साठ तिरसठ रुपये के आसपास इसका फ्लक्चुएशन मिल रहा है। सो बावन वीक लो को देखें तो पंद्रह रुपये इसका बावन वीक लो है। सो गाइस, बड़ी न्यूज़ क्या है उससे पहले हम इसका फाइनेंशियल देख लेते हैं गाइस। तो सुवन का फाइनेंशियल देखें तो गाइस इसका ऑब्वियसली इसका प्रॉफिट है वो आ, आ, जो लॉस है, सॉरी लॉस ही बोलेंगे क्योंकि लॉस इसका कम हुआ है नो डाउट। अगर कंपैरिजन करें फर्स्ट क्वार्टर के साथ सेकंड क्वार्टर का तो लो लॉस कम हुआ है। तो गाइज अभी पोजीशन में जो उसकी पुरानी पोजीशन है उसी में ही धीरे धीरे वो कंट्रोल करके आ रही है। ऑब्वियसली काफ़ी अच्छी पोजीशन पर है एट प्रेजेंट। और अभी जहाँ पंद्रह रुपये गया था वहाँ से उठ के अभी तिरसठ रुपये पर चला गया, जस्ट because of क्योंकि आ, ये आ, जो एंटिटी इसकी स्प्लिट हुई थी, आपको भी ये पता होगा कि काफ़ी सारी एंटिटीज़ थी, जैसे कि फार्मास्यूटिकल भी इसी का ही पार्ट था। suven life जो मेन जो एंटिटी थी वो suven life ही था, इसी के नाम, नाम पर ही B S C N S C पर लिस्टिंग थी और इनको अलग-अलग कर दिया गया है। लेकिन सुवन फार्मास्यूटिकल अभी काफ़ी अच्छा जंप कर ऑलरेडी कर रखा है और काफ़ी आसमानों में छू उसको आ, आ, पकड़ भी नहीं सकते, इतना आसमानों में गया हुआ है। अभी suven life को देख, suven pharmaceutical को बता देता हूँ मैं। तो गाइस ये फार्मास्यूटिकल की बात करें तो suven pharmaceutical ये देखिए चार सौ रुपये के आसपास इसका फ्लक्चुएशन आपको मिल रहा है एट प्रेजेंट, जो कि बावन वीक हाई है वो चार सौ बीस रुपये है, लो है सतासी रुपये। तो गाइस जब ये इसका फ्लक्चुएशन जो स्प्लिट हुआ था ये, तब उस टाइम पर ये लो और ये हाई ये उसके बाद का है गाइज। और सुवन जो लाइफ है वो काफ़ी अच्छा शेयर है, इसको अभी भी ट्राई कर सकते हैं और एक अच्छा खासा प्रॉफिट बना सकते हैं। सो गाइज बड़ी न्यूज़ क्या है वो न्यूज़ मैं बताता हूँ गाइज, जो कि आलोक इंडस्ट्री मैंने आपको बताया था, deepak nitrate, so nine more small caps may become mid cap in Jan. So guys जो स्मॉल कैप है वो मिड कैप बन सकती हैं जैन में, जो कि ये थोड़ा सा हिंट मैंने आपको दिया है, क्योंकि मैंने आपको पहले बताया था कि एक जो मल्टी कैप जो म्यूचुअल फंड है उसमें एक मैंडेट चीज़ कर दी गई थी। वो क्या था, वो नया रूल क्या था, मैंने कुछ मंथ पहले आपको एक दो महीने पहले मैंने आपको एक वीडियो के थ्रू मैंने आपको बताया था कि हर कैपिंग के पच्चीस पच्चीस परसेंट शेयर होने ज़रूरी है जो मल्टी कैप जो म्यूचुअल फंड है। तो गाइज अभी ये मैंडेट हो गया है, जैन तक का टाइम दिया गया है, जिसकी वजह से ये अभी काफ़ी जो ये स्मॉल कैप है और वो स्मॉल कैप और मिड कैप वो काफ़ी अच्छी ग्रोथ पर है अगर कंपैरिजन करें आ, जो लार्ज कैप वाले शेयर की। सो गाइज ये आ, जो आलोक इंडस्ट्री और Deepak deepak nitrate and nine more small cap जो कि Jan में मिड कैप बन जाएंगे, वो वो क्या है ये देखिए, प्रोबेबिलिटी क्या है उनकी मैं बता देता हूँ कौन सी कौन से कौन सी शेयर है। Laurus lab, Laurus lab high probability है। इंडिया मार्ट इंटर इंटरमैश ये देखिए हाई प्रोबेबिलिटी है जो कि स्मॉल से मीडियम मिड कैप बन जाएगा। नवीन फ्लो ये high probability obviously. Dixon technology high probability पर है। आलोक इंडस्ट्रीज है वो हाई प्रोबेबिलिटी है। और एस्ट्राजेनिसिया जेनिसा फार्मास्यूटिकल ये हाई प्रोबेबिलिटी है। deepak nitrate हाई प्रोबेबिलिटी है। Bombay Bumrah Bombay Burma high probability है। सुवन फार्मास्यूटिकल हाई प्रोबेबिलिटी है जो कि ये देखिए granules India, granules India low probability है ऑब्वियसली इसकी granules india की। मल्टी कमर्शियल एग्जीक्यूटिव ये भी लो प्रोबेबिलिटी है। तो गाइस इसमें से अगर आप मिड कैप से जो कि स्मॉल कैप में वो चेंज होंगे, जो कि पहले मिड कैप में अभी भी मिड कैप में है और जो कि Jan में चेंज होके वो स्मॉल कैप बन जाएंगे, वो शेयर शेयर कौन से हैं? सो गाइस उनमें से सी ई एस सी है, टी टी के प्रेस्टीज है, टाटा केमिकल है, कजारिया सिरामिक है और एस के एफ इंडिया है, अपोलो टायर है, जो कि हाई प्रोबेबिलिटी है। ये सारी ये दो लो तीन लो प्रोबेबिलिटी हैं क्योंकि टाटा केमिकल केमिकल काफ़ी अच्छा काम कर रही है at present. So guys J M financial high probability है, चोला फाइनेंशियल हाई प्रोबेबिलिटी है, we guard industries high probability है, P V R high probability है। P V R you know that की एंटरटेनमेंट वाला अभी एट प्रेजेंट अभी आ, कुछ जम नहीं रहा इंडस्ट्री में just because of COVID nineteen corona virus. Symphony high probability है, फ्यूचर रिटेल, फ्यूचर रिटेल भी हाई प्रोबेबिलिटी है जिसकी वजह से फ्यूचर रिटेल नीचे गया हुआ है। सो गाइज इसमें से काफ़ी सारे एक्सचेंज होने हैं अभी Jan में, जो कि मैंने आपको रीज़न बताया था, जो रूल्स जो रूल्स आया है उसकी वजह से। सो गाइस एक शेयर की और बात कर लेते हैं इसी आ, वीडियो में, वो शेयर कौन सा है ये देखिए, yes bank, जो कि फोर अदर स्टॉक में भी upgraded as large cap. Yes bank और उसके साथ चार अदर स्टॉक हैं जो कि लार्ज कैप में एंटर हो, जो लार्ज कैप बनेंगे उसमें से ये देखिए Yes Bank including four other firms Adani Enterprises, PI Industries, Hindustan Aeronautic, Jubilant FoodWorks are likely to be get upgraded as part of the half yearly market cap uh, categorized by mutual fund industry body AMF. तो which is expected to release a fresh list by Jan fifth according to brokerage. So guys काफ़ी बड़ी न्यूज़ है जिसके चलते जो ये जो बड़ा बदलाव हुआ है उसके चलते जो स्मॉल कैप और मिड कैप काफ़ी अच्छी ग्रोथ पर है, काफ़ी अच्छा काम कर रही है, काफ़ी अच्छी जो स्टॉक मार्केट में काफ़ी अच्छी ग्रोथ एट प्रेजेंट उनके उनमें मिल रही है। सो गाइज इसको जो स्मॉल कैप जो अच्छे अच्छे शेयर हैं उनको हम ट्राई कर सकते हैं और एक अच्छा खासा एक बड़ा प्रॉफिट हम ले सकते हैं। So thanks lot for watching this video. So please take care, please like, comment, share and subscribe. Thank you, take care.